हम सभी लोग ज़्यादातर अपने पूजा घर में पीतल और तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल करते हैं, जो कि इस्तेमाल करते करते काफ़ी गंदे हो जाते हैं और फिर इन्हें साफ़ करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो आज मैं आपके साथ ऐसे tips and tricks शेयर करूँगी जिससे आप आसानी से अपने पूजा के बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं। तो ये मैंने ली है एक पीतल की प्लेट जो मेरे पूजा घर में इस्तेमाल होती है। ये काफ़ी गंदी हो चुकी है, ये देखिए इसकी चमक बिल्कुल खो गई है। तो इसे मैं आपको साफ़ करना बताऊंगी। तो इसी तरह आप अपने घर के जो भी दीपक वगैरह प्लेट है ना इस तरह पीतल की, उन्हें कैसे साफ़ करें वो मैं आपको बता रही हूँ। पीतल के बर्तन साफ़ करने के लिए आपको लेना है टूथपेस्ट। तो मैंने यहाँ पर कॉलगेट लिया है और इसे अच्छी तरीके से इस तरह बर्तन पर लगा देना है। जो भी आपका पूजा का बर्तन है, दीपक, थाली, प्लेट वगैरह, तो मैंने इस प्लेट पर ये कॉलगेट लगा दिया है। मैं इसे आगे से ही आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ, पीछे से इसे साफ़ नहीं करूँगी ताकि से आपको इसका अंतर पता लग सके। तो हमने पूरी प्लेट के ऊपर इस तरीके से कॉलगेट लगा दिया है और अब हम इसे 10 मिनट के लिए अलग रख देंगे और 10 मिनट बाद हम इसे साफ़ करेंगे। तो रख देते हैं प्लेट को अलग। और अब यहाँ पर इस प्लेट को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं, तो मैं इसे साफ़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर इसे साफ़ करने के लिए ये मैंने जूना लिया है और इसे मैंने थोड़ा सा गीला कर लिया है जूने को। और अब हम इस तरीके से इस प्लेट को इससे रगड़ देंगे और आप देखेंगे कि बस चुटकियों में ही ये प्लेट आपकी साफ़ हो जाएगी। आप चाहे तो यहाँ पर ब्रश का यूज़ भी कर सकते हैं। बीच-बीच में आप प्लेट पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालें जिससे कि ये आसानी से साफ़ हो जाए। ये देखिए इस तरीके से आपको रगड़ना है और बहुत ही आसानी से ये क्लीन हो जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ मैं इसके ऊपर, थोड़ा सा पानी डाल दिया है और बस इसे हम रगड़ लेते हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी, बहुत ही आसानी से ये जो पूजा की प्लेट है एकदम नई जैसी हो जाएगी। तो आपके घर में जो भी पीतल के बर्तन हो आप उन्हें इस तरीके से आसानी से साफ़ कर सकते हैं। पूजा के दीपक वगैरह बहुत काले हो जाते हैं तो उन्हें भी इसी तरीके से क्लीन कीजिए। तो बस इस तरीके से हमने चूने से इसे रगड़ लिया और फिर पानी से इसे धो लिया है। और ये देखिए प्लेट एकदम से चमक चुकी है, बहुत ही बढ़िया तरीके से साफ़ हो गई है। और पीछे से देख लेते हैं, ये देखिए पीछे से काली है क्योंकि हमने पीछे से साफ़ नहीं की थी और यहाँ से साफ़ की है, यहाँ से चमक चुकी है। ये बहुत ही अच्छा तरीका है पीतल के बर्तनों को साफ़ करने का। अब यहाँ पर ये मैंने लिया है कॉपर का गंगा सागर, जो मैं मेरे पूजा घर में इस्तेमाल करती हूँ। तांबे के बर्तन अक्सर इस तरीके से काले पड़ जाते हैं और उन्हें साफ़ करना हमें बहुत ही मेहनत वाला काम लगता है, लेकिन आज मैं आपको इन्हें इंस्टेंटली क्लीन करने का एक बेस्ट तरीका बताने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, ये जो आपके तांबे के बर्तन है ना, इनके ऊपर आपको डालना है आधा से एक चम्मच के करीब नमक और साथ ही आपको इसके ऊपर डालना है सिरका यानी कि विनेगर। तो यहाँ पर चार चम्मच के करीब मैं विनेगर इसमें डाल रही हूँ।
और अब आपको क्या करना है, इसको रेस्ट वगैरह के लिए बिल्कुल नहीं रखना है। आपको लेना है एक जूना और इसे इस तरीके से क्लीन करना है। देखिए, जैसे ही हमने नमक और विनेगर डाला, इसकी गंदगी बहुत ही आसानी से साफ़ होने लगी। इसका कालापन बहुत ही आसानी से निकल जाता है। आपको कुछ भी मेहनत नहीं करनी पड़ती है, बहुत ही जल्दी ये क्लीन हो जाता है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लीन हो रहा है। बस आपको क्या करना है कि ये जो जूना है ना, इसे बार-बार ये जो प्लेट में विनेगर और नमक आ गया है ना, इसमें लगाते जाइए जूना को और इस तरीके से इस बर्तन को आप क्लीन करते जाइए। बहुत ही आसानी से इस गंगा सागर का कालापन दूर हो जाएगा और ये आपका कॉपर का बर्तन एकदम नए जैसा क्लीन हो जाएगा। ये सबसे बेस्ट तरीका है कॉपर के बर्तन को साफ़ करने का। घर में जो पूजा के बर्तन होते हैं उन्हें क्लीन कीजिए आप, या फिर आपके घर में और भी अगर कोई कॉपर के बर्तन है तो उन्हें भी आसानी से इसी तरह क्लीन कीजिए। ये देखिए, नीचे का हिस्सा काफ़ी गंदा है ये तला, तो इसे भी हम इसी तरीके से साफ़ कर लेंगे। देखिए, हो गया ना एकदम से क्लीन। तो इसी तरीके से अंदर बाहर से सभी तरफ से हम इसे साफ़ कर लेंगे। अंदर से भी मैं इस तरह साफ़ करूँगी, क्योंकि अंदर हम इसमें पानी वगैरह भरते हैं ना तो वो जम जाता है, उसका कालापन हो जाता है। तो ये अंदर से भी क्लीन हो गया है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये हमारा गंगा सागर हो चुका है साफ़। नमक और विनेगर का इंस्टेंट रिजल्ट आपको देखने को मिलता है और बहुत ही आसानी से कम मेहनत में ये हमारे कॉपर के बर्तन साफ़ हो जाते हैं। तो अब आप भी अपने घर पर इसी तरीके से कॉपर के बर्तन साफ़ कीजिए। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है फ्रेंड्स। यहाँ पर इसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया, एकदम नए जैसा हो गया। ये देखिए, आपके सामने मैंने इसे साफ़ किया है। अब इसे पानी से अच्छे तरीके से धो लीजिए और इसी तरह आप भी इसे साफ़ कीजिए। तो पीतल के बर्तनों को आपको साफ़ करना है कॉलगेट से और कॉपर के बर्तनों को साफ़ करना है विनेगर और नमक से। तो ये दोनों ट्रिक आप ज़रूर अपने घर पर इस्तेमाल।